Hello guys, welcome to the channel, आपको ये अपने YouTube चैनल में आपको स्वागत है, आज हम टायर 1 के रिजल्ट यह वारे हम बात करेंगे, सीजल 2023 के टायर 1 के रिजल्ट कब तक expected है, अगर हम देखे तो हमारा एक्जाम 27 जुलाई तक खतम हो चुगा था सारा, सिफ खतम हो गया था, तो अगर हम है, वैसे 2022 से 2022 कि इसकी बात करेंगे, तो रिजल्ट आपका 1 and a half months के बाद आता है, गराम खतम होने के बाद, तो उससाब से रिजल्ट आपका 10-15 सप्तेमबर तक आ जाना चाहिए, तो उसकी बात करेंगे, तो इससाब से मेभी आपको इस वीक ज्यादा चांसे सा, 90% चांस इसकी बात करेंगे, उसमें दिया हुआ कि यह अपता आ जाएगा आपका, उसमें दिया हुआ कि इस वीक एक्सपेक्टेट की टायर वन कर रिजल्ट आ जाएगा, इसके लाब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप रिजल्ट यह वेट ना करें, आप तयारी में लगे रह हैं, आपको तयारी में लगे रहना चाहिए, क्योंकि इसलिए बस सेम है, टायर वन और टायर टुगा, तो उसमें आपको इधर उदर नहीं करना, नहीं सोचना है कि मेरा क्लियर होगा या नहीं होगा, तो 2024 के लिए बहुत ही अच्छा होगा, तो इसलिए बस बताना चाहू आपको जो कंसिस्टेंट रहना और कुछ नहीं करना, उतना कट अप की चिंता नहीं होगा, नहीं होगा, वो नहीं सोचना आपको बस लगे रहना, तो बस सब सेम है, हो जाए तो बहुत अच्छा है, तो नहीं होगा तो भी अच्छा है, आपको 2024 का फाइदा मिलेगा, तो बस यहीं बताना चाहरा है, तक रिजल्ट आना ही वाल आए, हो सकता कल परसों तक आजाए, या मंडे टुष्टे को आजाए, तो बस यहीं बताना था, ठैंक यू, देखने के लिए वीडे, बहुत बहुत धिन्यवाद,